दोस्तों, आज की कहानी है सासू माँ आप मुझे ननद जैसा प्यार क्यों नहीं करती। दोस्तों, कहानी शुरू करने से पहले अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर लीजिए, ताकि आपके पास पहुंचे हर रोज नया वीडियो। अरे जब तुम्हारी बहू आएगी ना और तुम्हारे साथ ऐसा करेगी तब तुम्हें एहसास होगा एक सास का दर्द बगैर किसी गलती के। जब सुरेखा देवी अपनी बहू सुलक्षणा से कहती तो वह अपनी मासूम आंखों से उनकी ओर प्यार से निहारती। वो मासूम क्या जानती कि उसे दुआई देने की जगह कोसा जा रहा है। वह तो निर्लिप्त भाव से अपने माता पिता की दी हुई सीख पर अमल करते हुए अपने सास ससुर की सेवा में दिन रात लगी रहती। दुनिया का छल कपट उसे जरा भी ना छू गया तो उसे समझ में नहीं आता कि आखिर सासू माँ की नाराजगी की वजह क्या है। हर काम में अपना पूरा हुनर झोंक देती पर फिर भी उस समय दस कमियां निकालकर सुरेखा जी का बड़ बनाना शुरू हो जाता। सबसे बड़ी मुश्किल तो सुलक्षणा के सामने ये आते कि अगर वह अपने पति विनय के मन से चले तो सासू माँ नाराज हो जाती और अगर सासू माँ के मन से करने की कोशिश करती तो विनय नाराज हो जाता। कहीं ना कहीं विनय सही था। उसका कहना था कि तुम सारा दिन कोल्हू के बैल की तरह मत पीसते रहा करो, परिवार में चार सदस्य तो सभी की मदद लो। छुट्टी के दिन जब विनय उसे अपने साथ चाय पीने और नाश्ता करने के लिए कहता तो सासू माँ की आंखें अगारा उगलने लगती। विनय के सामने तो वह कुछ ना कहती, लेकिन पीठ पीछे इतनी बातें सुनाती कि सुलक्षणा के आंसू थमने का नाम नहीं लेते। छोटी ननद सभी जरूर भाभी का पक्ष लेती और वह अपनी माँ को डांट कर चुप रहने को बोलती। भले सुलक्षणा कुछ ना कहे, लेकिन विनय कहीं ना कहीं उसकी आंखों में वह सब पढ़ लेता जो उसे नागवार गुजरता। कई बार सुलक्षणा के मौजूदगी में उसने सुरेखा देवी को कहा कि माँ, उसे भी आप सभी की तरह प्यार क्यों नहीं देती। आखिर वह अपने माता पिता को छोड़कर अपने परिवार में आई, थोड़ा तो अपनेपन का हक बनता है ना। विनय के पक्ष लेने पर सुरेखा देवी की जबान और अधिक कड़वी हो जाती। वक्त अपनी रफ्तार चलता रहा। एक एक करके सुलक्षणा दो प्यारी बेटियां कन्नू और मनु की मां बन गई। सासू माँ का आशीर्वाद फलीभूत नहीं हुआ।
उनकी ये हसरत दिल में ही रह गई और सुलक्षणा भी सोचती कि सासू माँ का दर्द क्या था, काश मैं भी सास बनकर महसूस कर पाती। होना उनका अब भी वही रहता, पर अब उन्होंने दूसरा राग अलापना शुरू कर दिया था। सभी जब भी अपने मायके आती, सुलक्षणा कोई भी कोर कसर नहीं छोड़ती उसकी आ भगत में, पर फिर भी सुरेखा जी जबान से यही निकालती, जिस दिन तुम्हारी बेटियां ब्याह कर अपने मायके आया करे गी तब देखेंगे तुम उनके साथ कैसा व्यवहार करती हो। सुलक्षणा को समझ में नहीं आता आखिर कहाँ उससे सुख हो जाती है। जीवन के उस उतार चढ़ाव में वक्त अपनी रफ्तार से चलता चलता जा रहा है। आज सुलक्षणा की बड़ी बेटी कनु की शादी बड़ी धूमधाम से संपन्न हुई। पूरे दस दिन बाद कनु विदा होकर अपने मायके आई। सुरेखा देवी सनी तनु की बलिया लेते हुए नहीं थक रही थी, बला की खूबसूरत लग रही थी कनु। सभी ड्राइंग रूम में बैठकर बातें कर रही थी। सुलक्षणा उठकर रसोई की तरफ चल दी। तभी कनु ने पीछे से आवाज देकर कहा, माँ कहाँ जा रही हो आप, यहीं बैठो सबके साथ में। अरे तुम सभी बैठो, मैं सबके लिए चाय नाश्ता लेकर आती हूँ। नहीं माँ, आप बैठो, मैं आप सभी के लिए चाय नाश्ता लेकर आती हूँ। कैसी बात कर रही हो बेटी, अब तुम अपने मायके आई हो, जितना काम करना था ससुराल में कर लिया, अब मायके में कुछ दिन तो मान सम्मान से रहो। सुरेखा देवी ने कहा। मायके में कैसा मान सम्मान दादी, जिस माता पिता ने पाल पोस कर बड़ा किया, अब क्या शादी के बाद उनसे सेवा करवाऊंगी। विवाह के बाद जब सास ससुर की सेवा कर सकती है तो जिन्होंने हमें पैदा किया उनसे सेवा क्यों करवाना। मायके में बेटियों का सम्मान किया सिर्फ बैठकर हर चीज हाथों पर देने से होता है। नहीं दादी, मैं शुरू से इन सब बातों का विरोध करती थी, पर माँ ने मुझे हमेशा चुप करवाया। मुझे बहुत बुरा लगता था जब बुआ मायके आती थी और मम्मी पूरा दिन काम में लगी रहती, उसके बावजूद भी आपकी यही शिकायत रहती थी कि बुआ को मायके में मान सम्मान नहीं मिलता। आज तक मैंने माँ को कभी सभी के साथ बैठकर खाना खाते हुए नहीं देखा। सभी को खिलाने के बाद बाद में अकेले बैठकर खाती थी। आपकी बदबुआओं की वजह मुझे कभी समझ में नहीं आई। जो घर शादी के पहले अपना था, हम अपने हिसाब से अपनी सुविधा से सब करते थे। शादी के बाद मेहमान नवाजी क्यों करवाना। पर अब मैं ये सब पुरानी परिपाटी नहीं चलने दूंगी। अब जितने दिन मैं हूँ। जिस तरह मैं ससुराल में काम करती हूँ उसी तरह मायके में भी आप सभी का ख्याल रखूंगी। हाँ, बुआ को अपनी सेवा करवाना हो बैठकर तो उसके लिए मैं कुछ नहीं कर सकती। ये कहकर कनु सभी की ओर मुस्कुराकर देखते हुए चल दी रसोई की ओर सबके लिए चाय नाश्ता बनाने। सुरेखा जी और सनी कनु की इन बातों के आगे निरुत्तर ससी तो कर रही थी, आखिर गलत क्या कहा उसने। आज सुलक्षणा अपनी परवरिश पर नाज कर रही थी जो हक विनय कभी नहीं दिलवा सका। आज कनु ने बिया समेत अपनी माँ को वह समान सभी को गलतियों का एहसास करवाते हुए दिया। आज सुलक्षणा सभी के साथ बैठकर हंस बोलकर चाय नाश्ता कर रही हैं। कभी कभी हमारे घर के बड़े बुजुर्ग अपना असंतोष बददुआओं के रूप में जाहिर करते, जो कि सर्वथा अनुचित। आखिर बहू भी तो एक इंसान ही होती है।